अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, वेलकम करता हूं आज की इस वीडियो में। तो गाइस, आज की वीडियो के अंदर मैं Reused Content Policy Explain करने वाला हूं, यानी कि वो कौन सा कंटेंट है जो अगर आप दूसरे क्रिएटर्स का कॉपी करते हो तो उससे आपको Reused Content नहीं आएगा। वो कौन-कौन सी चीज़ें हैं जो कि यूट्यूब वालों ने खुद अलाउ की हैं। अगर आप इस तरह का कंटेंट कॉपी करेंगे तो आपको इससे यूट्यूब की तरफ से कोई Reused Content का प्रॉब्लम नहीं आएगा। और वो कौन सा कंटेंट है जो आप अगर दूसरे क्रिएटर्स का कॉपी करोगे तो उससे आपको Reused Content का इशू आ जाएगा। तो ये सारी चीज़ें मैं इस वीडियो के अंदर डिटेल के साथ आप लोगों को बताऊंगा। बहुत सारे लोग मुझसे Reused Content के इशू से रिलेटेड कांटेक्ट करते हैं, तो हर बंदे को अलहदा से बताना पड़ता है कि ये काम आप कर सकते हैं, ये नहीं कर सकते, इस तरह का कंटेंट अलाउ है, इस तरह का कंटेंट अलाउ नहीं है। तो मैंने सोचा कि इस पे एक वीडियो बना देनी चाहिए ताकि जिन लोगों को इस बारे में नहीं पता उनको पता चल जाए, और जिनको ऑलरेडी पता है लेकिन कुछ डाउट्स हैं तो उनके वो डाउट्स क्लियर हो जाएं। तो सबसे पहले इस वीडियो को लाइक करें और अगर चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ज़रूर प्रेस कर लेना ताकि आपको हमारे नए आने वाले वीडियोस के अपडेट भी मिलते रहें। तो चलिए अब वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो अगर किसी भी चैनल के ऊपर Reused Content का इशू आता है तो उस चैनल के मोनेटाइजेशन वाले पेज के ऊपर कुछ इस तरह का इंटरफेस देखने को मिलता है। यहाँ पर Reused Content लिखा हुआ है और इसके आगे ही राइट साइड में एक ड्रॉप डाउन का मेन्यू बना हुआ है। तो आप जैसे इस ड्रॉप डाउन के आइकन पे क्लिक करेंगे तो यहाँ पर आपके पास दो कॉलम्स ओपन हो जाते हैं। एक के अंदर लिखा है डू और एक के ऊपर लिखा हुआ है डोंट। और यहाँ पर डू के अंदर जितनी भी चीज़ें दी हुई हैं ये वाला कंटेंट आप यूज़ कर सकते हैं, और डोंट के अंदर जो चीज़ें मेंशन की गई हैं आप ये वाला कंटेंट कॉपी नहीं कर सकते। तो अब मैं वन बाय वन इन सारे पॉइंट्स को थोड़ा सा एक्सप्लेन करता हूँ। तो सबसे पहले हम देख लेते हैं डू वाले स्टेप्स को। तो इसके अंदर फर्स्ट वाला पॉइंट है a funny or thoughtful revision of content you did not originally create, यानी कि फ़नी कंटेंट, जैसे कि बहुत सारे क्रिएटर अपनी वीडियोस के अंदर मीम्स वगैरह या कोई फ़नी सीन ऐड करते हैं, तो ये वाला कंटेंट यूट्यूब की तरफ से अलाउ है, इससे Reused Content नहीं आता। उसके बाद थॉटफुल रिवीजन ऑफ कंटेंट, मतलब कि आप एक वीडियो बना रहे हैं और उस वीडियो के अंदर आप किसी बड़े क्रिएटर की वीडियो का क्लिप यूज़ करते हैं, तो उस क्लिप को आप एग्जाम्पल के तौर पे लेते हो या फिर प्रूफ के तौर पे, तो ये चीज़ यूट्यूब के ऊपर अलाउ है, इससे Reused Content नहीं आता। और उसके बाद दूसरा पॉइंट हमारे पास है clips of other people's content as part of a critical review. Critical review कहते हैं तनकीदी जायज़ा लेना, यानी कि आप दूसरे क्रिएटर्स की वीडियो से क्लिप लेके उसके ऊपर आप अपना रिव्यू देते हैं कि वीडियो कैसी है या किसी भी तरह का आप रिव्यू देते हैं, तो ये चीज़ यूट्यूब के ऊपर अलाउ है, इससे Reused Content नहीं आता।
और नेक्स्ट स्टेप है a scene from a movie where you have rewritten the dialogue and change the voice over. तो अगर आप कोई भी मूवी लेते हो जो कि इंग्लिश ज़बान के अंदर हो या किसी भी दूसरी लैंग्वेज के अंदर हो, आप उस वीडियो के अंदर उर्दू या हिंदी या फिर किसी भी लैंग्वेज में सबटाइटल डाल देते हैं और उसकी ऑडियो को चेंज कर देते हैं, तो ये चीज़ यूट्यूब वालों की तरफ से अलाउ है, इससे रीयूज़ कंटेंट नहीं आता। लेकिन यहाँ पर एक चीज़ का ख्याल रखें कि यहाँ पर लिखा हुआ है rewritten the dialogue and change the voice over, यहाँ पर एंड है और नहीं है। अगर और होता तो आप सिर्फ डायलॉग अगर आप ऐड कर देते तो आपको रीयूज़ नहीं आना था, लेकिन यहाँ पर एंड का लफ्ज़ यूज़ किया है, आपको डायलॉग भी ऐड करना पड़ेंगे यानी कि सबटाइटल भी ऐड करना पड़ेंगे और उसका वॉइस ओवर भी चेंज करना पड़ेगा। अगर आप इन दोनों में से एक काम करते हैं तो आपको रीयूज़ कंटेंट आ जाएगा। उसके बाद नेक्स्ट हमारे पास पॉइंट है replays of a sport tournament where you explain what a competitor did to succeed or fail. यानी कि अगर आप किसी भी स्पोर्ट टूर्नामेंट के ऊपर अपना रिव्यू देते हैं कि किस खिलाड़ी ने मैच जीतने या हारने के लिए क्या किया, किसने कितना स्कोर बनाया, किसने कितने गोल किए, और इस तरह से अगर आप पूरा रिव्यू बनाते हैं तो ये चीज़ भी यूट्यूब की तरफ से अलाउ है, इससे आपको रीयूज़ कंटेंट नहीं आएगा। और उसके बाद नेक्स्ट पॉइंट है reaction videos where you comment on the original video. तो आप लोगों ने देखा होगा कि लोग टिकटॉक वीडियोस के ऊपर अपना रिव्यू देते हैं लेकिन उनको रीयूज़ कंटेंट नहीं आता। तो यहाँ पर इस पॉइंट के अंदर यही चीज़ मेंशन की हुई है कि अगर आप ओरिजिनल वीडियो के ऊपर रिव्यू देते हैं, जैसे कि लोग टिकटॉक वीडियोस पे देते हैं और किसी बड़े क्रिएटर की वीडियो लेके उसके ऊपर अपना रिव्यू देते हैं, एक छोटी सी स्क्रीन के अंदर उन्होंने ओरिजिनल वीडियो प्ले की होती है और बैकग्राउंड के अंदर उनकी जो अपनी वीडियो होती है फेस कैम और ऑडियो के साथ वो चल रही होती है, तो ये चीज़ यूट्यूब की तरफ से अलाउ है, इससे रीयूज़ कंटेंट नहीं आता। और लास्ट पॉइंट हमारे पास है edited footage from other creators where you add a story line और कमेंट्री। यानी कि आप दूसरे क्रिएटर्स की वीडियोस में से क्लिप उठाते हो और उसकी एक स्टोरी टाइप वीडियो बनाते हो और उसके अंदर आप अपनी कमेंट्री ऐड करते हो, उसको आप प्रॉपर वॉइस ओवर करते हो, तो ये चीज़ भी रीयूज़ में नहीं आएगी। ठीक है, ये चीज़ भी यूट्यूब की तरफ से अलाउ है। तो ये तो सारे पॉइंट हो गए कि जो काम आप यूट्यूब पे कर सकते हो। या अगर इस तरह का कंटेंट आप क्रिएट करते हैं, मतलब कि वॉइस ओवर किसी में डाल दिया, किसी में सबटाइटल डाल दिए, और जितनी भी चीज़ें मैंने आपको बताई हैं, अगर आप ये वाला काम करेंगे तो आपको इससे रीयूज़ नहीं आएगा। तो अभी हम देख लेते हैं कि वो कौन सा कंटेंट है जो आप यूज़ करेंगे तो आपको रीयूज़ कंटेंट आ जाएगा।
तो इसमें पहले नंबर पर हमारे पास है short videos you compiled from other social media website, यानी कि आप सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म से जैसे Facebook हो गया, इंस्टा हो गया और इस तरह के जितने भी सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म्स हैं, अगर आप उनसे वीडियोस को लेके, शॉर्ट वीडियोस को लेके और उनको कंपाइल करके आप एक बड़ी वीडियो बना देते हो तो इससे Reused Content आ जाएगा। ये यूट्यूब वालों ने अलाउ नहीं किया। और उसके बाद दूसरे नंबर पर हमारे पास है collections of songs from different artist, और यहाँ पर ब्रैकेट्स के अंदर लिखा हुआ है even if you have their permission. तो आपने बहुत सारी वीडियोस देखी होंगी कि लोगों ने डिफरेंट आर्टिस्ट के सॉन्ग लेके उनको कंपाइल करके बड़ा एल्बम बना दिया सॉन्ग्स का। तो ये चीज़ यूट्यूब के ऊपर अलाउ नहीं है। और ये चीज़ भी उन्होंने मेंशन की है कि अगर वो आर्टिस्ट, सिंगर या फिर जो भी चैनल का ऑनर है, अगर वो आपको परमिशन भी दे देता है तो भी आप ये यूज़ नहीं कर सकते। और अगर आप इस तरह का कंटेंट यूज़ करोगे तो आपको Reused Content आ जाएगा। और नेक्स्ट हमारे पास है clips of moments from your favourite show edited together with little or no narrative, यानी कि अगर आप अपने फेवरेट शो में से कुछ सीन निकाल के उसको एडिट करते हैं, आप उसको बहुत थोड़ा एडिट करते हैं और नो नैरेटिव, यानी कि आप उसके अंदर कोई भी अपनी वॉइस वगैरह ऐड नहीं करते, तो इस तरह का अगर आप कंटेंट यूज़ करेंगे तो आपको इससे Reused Content आ जाएगा। और उसके बाद है content uploaded many time by other creators, यानी कि अगर एक ही कंटेंट, एक ही वीडियो बहुत सारे लोग यूज़ कर लेते हैं और बाद में आप भी उसको यूज़ कर लेते हो तो इससे आपको Reused Content आ जाएगा। तो अब बहुत सारे लोग कहते हैं कि मेरे दोस्त का चैनल भी सेम इसी कैटेगरी पे है, मेरी तरह की वीडियोस बनाता है, लेकिन उसका चैनल मोनेटाइज हो गया और मुझे Reused Content आ गया। तो आप इस पॉलिसी की वायलेशन करते हैं तो आपको Reused Content आ जाता है। तो लास्ट पॉइंट हमारे पास है promotion of other people's content, और यहाँ पर भी ब्रैकेट्स के अंदर लिखा हुआ है even if you have their permission. अब अगर मैं आप लोगों को ये चीज़ अलाउ कर दूं कि जो वीडियो आप इस वक्त देख रहे हैं आप इसको अपनी चैनल के ऊपर अपलोड कर सकते हैं, मैं सब लोगों को परमिशन दे दूं और इस वीडियो का लाइसेंस जो है वो क्रिएटिव कॉमन कर दूं, अपनी वीडियो के स्टार्टिंग में इसका डिस्क्लेमर भी डाल दूं, डिस्क्रिप्शन के अंदर भी डिस्क्लेमर डाल दूं कि हर बंदा इस वीडियो को अपने चैनल के ऊपर अपलोड कर सकता है। तो इस तरह से कंटेंट की प्रमोशन की जाती है, अपने चैनल की प्रमोशन की जाती है। तो ये चीज़ यूट्यूब के ऊपर अलाउ नहीं है। और यहाँ पर ब्रैकेट में जो चीज़ लिखी है कि अगर कोई बंदा आपको परमिशन देता है, एक तो होता है कि आप क्रिएटर से बिना पूछे उसका कंटेंट प्रमोट करते हैं, और दूसरा ये कि क्रिएटर आपको खुद परमिशन दे देता है। अगर वो आपको परमिशन दे या ना दे, इससे कोई फ़र्क नहीं पड़ता, यूट्यूब के ऊपर इन दोनों रूल्स पे ही आपको Reused Content आ जाएगा। तो इसलिए उन लोगों की वीडियोस जो कहते हैं कि आप हमारी वीडियोस को अपने चैनल के अपलोड करो, तो आप उन वीडियोस को अपलोड ना करें। उन लोगों को तो प्रमोशन मिल जाएगी, लेकिन आप लोगों का चैनल Reused Content की वजह से रिजेक्ट कर दिया जाएगा।
तो ये थी जी Reused Content की पॉलिसी कि कौन सी चीज़ें आपको यूट्यूब खुद अलाउ करता है कि आप इस तरह का कंटेंट यूज़ कर सकते हैं और कौन सा कंटेंट है जो कि यूट्यूब वाले आप लोगों को अलाउ नहीं करते, चाहे क्रिएटर आपको परमिशन दे या ना दे, लेकिन यूट्यूब आपको रिजेक्ट कर देगा। तो I hope so कि आप लोगों को ये सारी चीज़ें समझ में आ गई होंगी और जिनके जहन में कोई भी डाउट था वो डाउट भी क्लियर हो गया होगा। और अगर अभी भी इससे रिलेटेड आपको कोई क्वेश्चन है, कोई डाउट है तो आप नीचे कमेंट सेक्शन के अंदर पूछ सकते हैं, मैं आप लोगों को रिप्लाई कर दूंगा। So finally thanks for watching this video. अल्लाह हाफिज़।